दोस्तों, अगर आप भी suryakumar yadav और रिंकू को बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, तीन एक से टी ट्वेंटी सीरीज गंवा चुकी विश्व चैंपियन ऑस्ट्रेलिया जब बेंगलोर के मैदान पर अपना आत्मसम्मान बचाने उतरी, तब गेंद और बल्ले के बीच घमासान में भारतीय खिलाड़ियों ने ऐसा तहलका मचाया कि ऑस्ट्रेलिया को तो कहीं मुंह दिखाने लायक ही नहीं छोड़ा। तो आखिर किशन, सूर्या के बाद रिंकू सिंह के बल्ले की आंधी से कैसे भारत की युवा ब्रिगेड ने करोड़ों हिंदुस्तानियों के आंसुओं का ला दिया बदला। घातक गेंदबाजों के बाद कैसे विस्फोटक बल्लेबाजी से भारतीय टीम ने विश्व चैंपियन ऑस्ट्रेलिया को दिन में तारे दिखा दिए। रोंगटे खड़े कर देने वाले इस मुकाबले में कैसे टीम इंडिया ने एक बार फिर किया ऑस्ट्रेलिया को अपने सामने घुटने टेकने पर मजबूर, उसकी पूरी हाईलाइट तो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि सूर्या, रिंकू और किशन में कौन सबसे खतरनाक बल्लेबाज है? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों, वर्ल्ड कप के गहरे जख्मों को भूल पाना तो आसान नहीं है, लेकिन उन पर मरहम लगाते हुए तीन एक से टीम इंडिया ने टी ट्वेंटी सीरीज को अपने नाम तो कर लिया। इसके बाद कारवां पहुंचा बेंगलोर के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में, जहां ऑस्ट्रेलिया अपना सम्मान बढ़ाने के इरादे से उतरी थी। इस जंग में जब भारत और ऑस्ट्रेलिया एक दूसरे के आमने सामने आई, तब ऐसा जबरदस्त घमासान हुआ जिसने ऑस्ट्रेलिया के सुनहरे इतिहास को बेहद दर्दनाक बना दिया। इस मुकाबले में गुस्से से भरे बदले की आग में तड़प रहे किशन और सूर्या के विध्वंस के बाद रिंकू सिंह का बल्ला इस कदर गरजा कि ऑस्ट्रेलिया के साथ साथ करोड़ों क्रिकेट प्रेमियों की भी रूह कांप गई। बेंगलोर के मैदान पर सिक्का भी सूर्या के पक्ष में रहा और उन्होंने टॉस जीतकर मेहमान ऑस्ट्रेलिया को पहले बल्लेबाजी करने का मौका दिया। हालांकि शुरू में तो यह फैसला बहुत अच्छा साबित हुआ था, लेकिन अंत में आते आते ऑस्ट्रेलिया सनसनी ट्रेविस हेड ने भारतीय टीम को जमकर खून के आंसू रुलाए। दीपक मुकेश कुमार से लेकर अक्षर पटेल सभी की जमकर पिटाई करते हुए इस बल्लेबाज ने केवल बासठ गेंदों में एक सौ छह रनों की अद्भुत शतकीय पारी खेली, जिसे उन्होंने दस चौके और छह खौफनाक छक्के सजाए थे। तो वहीं कप्तान मैथ्यू वेड ने भी अर्धशतक जड़कर ऑस्ट्रेलिया को बीस ओवरों में दो सौ तेईस रनों तक पहुंचा दिया था। मैदान में अभी से मातम पसरा हुआ था। वहीं ऑस्ट्रेलिया फैंस तो जश्न मना रहे थे, उन्हें लगा कि यहां तक पहुंचना भारत के बस की बात नहीं है, लेकिन असली तबाही तो तभी आने वाली थी। जी हाँ दोस्तों, इस मुकाबले में जायसवाल को बाहर कर ishankishan को अपने ओपनिंग करने का मौका दिया गया और यह फैसला बहुत सही साबित हुआ। बदले की आग में धधक रहे ishankishan ने हेड के ही अंदाज में ऑस्ट्रेलिया गेंदबाजों को आड़े हाथों लिया, जहां ईशान और गायकवाड़ के बीच एक बेहतरीन ओपनिंग पार्टनरशिप हुई, जीत की नींव बिछा दी गई थी। हालांकि गायकवाड़ इक्कीस रन बनाकर आउट हो गए। उनके आउट होने के बाद किशन और सूर्या ने भारत की पारी को आगे बढ़ाना शुरू कर दिया। हालांकि ऑस्ट्रेलिया के सभी खूंखार गेंदबाजों की जमकर पिटाई करते हुए इन दोनों बल्लेबाजों ने भारतीय टीम को मुकाबले में बहुत आगे पहुंचा दिया था। जी हां दोस्तों, देखते ही देखते ishankishan ने केवल बत्तीस गेंद पर पचपन रन ठोक दिए, जिसमें उन्होंने छह चौके और एक छक्का लगाया था। तो वहीं सूर्या ने भी बावन रन बना डाले थे। इन दोनों ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सबसे बड़ा पलटवार करते हुए भारतीय टीम को डेढ़ सौ रनों के पार पहुंचा दिया था। ऐसा लगा था हम आसानी से मुकाबला जीतने वाले, लेकिन तभी ऑस्ट्रेलिया की वापसी का शंखनाद होता है।
टीम इंडिया की शान किशन छियासठ रन बनाकर वापस लौटे तो पूरे स्टेडियम में मातम छा गया, क्योंकि उसके बाद क्रिस ग्रीन ने लगातार दो गेंद पर पहले अय्यर तो फिर जितेश शर्मा को भी चलता कर भारतीय टीम की कमर ही तोड़कर रख दी थी। मैच अब बराबरी पर आ चुका था, ऑस्ट्रेलिया जीत के सपने सजा चुका था, पर उनको क्या पता था कि अभी तो भारतीय टीम की शान सूर्य के साथ रिंकू इतिहास के पन्ने में अपना नाम दर्ज करवाने के इरादे से आए हैं। चार विकेट गिरने के बाद भी कप्तान सूर्य और रिंकू ने ऑस्ट्रेलिया को सांस लेने का मौका नहीं दिया। पिछले मैच की तरह इस मैच में भी इस उभरते सितारे ने चौके छक्कों की झड़ी लगा दी। नतीजा यह हुआ कि देखते ही देखते उन्होंने अपनी आतिशी बल्लेबाजी के दम पर मैच को अंतिम ओवर तक पहुंचा दिया, जहां इन दोनों खिलाड़ियों के बीच अर्धशतकीय पार्टनरशिप भी हो चुकी थी। ऑस्ट्रेलिया के तो पसीने छूट चुके थे, लेकिन अब मैच आखिरी ओवर में था, जहां टीम इंडिया को जीत के लिए चाहिए थे छह गेंदों पर अट्ठारह रन, सूर्य निन्यानवे रनों पर बल्लेबाजी कर रहे थे। ऑस्ट्रेलिया का कॉन्फिडेंस देखते ही बनता था। अंतिम गेंद लेकर आए जैसन बेहरेनडॉर्फ की पहली गेंद पर सूर्य का बल्ला गरजा। मिड विकेट के ऊपर से उन्होंने अपने करिश्माई अंदाज में बेहतरीन चौका बटोरकर अपने तेवर कंगारुओं को दिखा दिए थे। इसी के साथ उन्होंने अपना ऐतिहासिक शतक भी पूरा कर लिया था, जिस पर पूरे स्टेडियम ने खड़े होकर उनका इस्तकबाल किया। अचानक से निराश भारतीय फैंस में जोश की नई लहर दौड़ चुकी थी। पूरा स्टेडियम इंडिया इंडिया के नारों से गूंज उठा था। तभी दूसरी गेंद पर कुछ ऐसा हुआ कि ऑस्ट्रेलिया की जीत की सभी उम्मीदें चकनाचूर हो गईं। बेहरेनडॉर्फ ने सूर्या को स्लॉट में गेंद डालने की गलती कर दी और सूर्या इसे कहां छोड़ने वाले थे। उन्होंने इस गेंद को भी अपने हुक शॉट से बाउंड्री के बाहर फेंककर टीम इंडिया की जीत सुनिश्चित कर दी थी। ऑस्ट्रेलिया के तो पसीने छूट चुके थे, भारतीय फैंस को तो लगा था अगली ही गेंद पर सूर्य मैच समाप्त कर देंगे, लेकिन मुकाबले में अभी रोमांच तो बाकी था। तीसरी गेंद पर सूर्य बल्ले का संपर्क गेंद से कराने में नाकामयाब हुए, लेकिन उसके बावजूद दोनों ने चालाकी दिखाते हुए इन पर सिंगल चुरा लिया। अब स्ट्राइक पर आ चुके थे रिंकू सिंह, जिनका खौफ गेंदबाज से लेकर हर एक ऑस्ट्रेलिया खिलाड़ियों के चेहरे पर साफ नजर आ रहा था। चौथी गेंद पर भी उन्होंने बैकवर्ड शॉर्ट लेग में हल्का सा शॉट खेलकर दो रन चुरा लिए। अब मुकाबला अंतिम दो गेंदों में पहुंच चुका था, जहां जीत के लिए पांच रन चाहिए थे। दर्शकों का जोश देखते ही बनता था। सभी भारतीय टीम की जीत की प्रार्थना कर रहे थे, तो वहीं ऑस्ट्रेलिया फैंस के चेहरे पर निराशा थी। लेकिन दोस्तों बेहरेनडॉर्फ ने रिंकू को मैच खत्म करने नहीं दिया। पांचवी गेंद पर भी रिंकू ने बल्ला घुमाया, लेकिन वो केवल दो रन ले पाए। अब यह मुकाबला अंतिम गेंद तक पहुंच चुका था, जहां टीम इंडिया को तीन रन चाहिए थे, तो वहीं ऑस्ट्रेलिया को एक विकेट चाहिए था। पूरे स्टेडियम में सन्नाटा हो गया था कि आखिर अब क्या होने वाला है। लेकिन दोस्तों इतिहास लिखने के इरादे से तो ये दोनों बल्लेबाज आए थे। गेंदबाज ने चालाकी दिखाते हुए रिंकू को छकाना चाहा, लेकिन रिंकू भी कोई कच्चे खिलाड़ी नहीं है। कवर के ऊपर से उस गेंद को स्टेडियम के ही बाहर छक्के के लिए मारकर रिंकू सिंह ने न केवल टीम इंडिया को जीत दिलाई, बल्कि टीम इंडिया की बेइज्जती का बदला भी बहुत शानदार अंदाज में लिया। पूरी दुनिया खुशी से झूम उठी थी। भारतीय खेमा जश्न मना रहा था, क्योंकि उन्होंने ऑस्ट्रेलिया को सबक सिखाते हुए चार एक से इस टी ट्वेंटी सीरीज में कब्जा कर लिया था और भारतीय टीम इस टी ट्वेंटी सीरीज की चैंपियन बन चुकी थी। लेकिन दोस्तों अब आपको क्या लगता है कि क्या रिंकू सिंह को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए टीम इंडिया में मौका देना चाहिए या नहीं? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को Subscribe जरूर करें। धन्यवाद।